हेलो दोस्तों, आज हम वीडियो में देखने वाले हैं कैसे आप wings phantom 430 की एप्लीकेशन विंग सिंक को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल से। सबसे पहले हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं अपने ब्लूटूथ से। ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद हम पहले जाएँगे अपने गूगल प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद wings सिंक नाम के एप्लीकेशन हम डाउनलोड करेंगे। इसको कनेक्ट करने के दो तरीके होते हैं। Method number one, auto connect, जिससे कि आप आसानी के साथ अपने जैसे आप केस का कवर हटाएँगे या ओपन करेंगे वैसे ही ये ऑटो कनेक्ट हो जाएगा आसानी के साथ। और कुछ पार्ट में दूसरा मेथड भी यूज़ होता है, वो मैं आगे बताऊंगा आपको वीडियो में आप कैसे कनेक्ट हो कर सकते हैं। पहले मेथड में बहुत ही आसानी के साथ ये कनेक्ट हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में जैसे सारे ऑप्शन आ गए हैं, ईयरबड्स, इक्वलाइज़र और आप टच स्क्रीन देख सकते हैं। आप जैसे भी आपको अपनी मूड के हिसाब से सिंक्रोनाइज करना हो म्यूज़िक इस हिसाब से कर सकते हैं। और ये आपको कंट्रोल दिए गए हैं, जैसे कि आप टच कंट्रोल कैसे यूज़ कर सकते हैं। और ये आपकी जो केस है उसकी लोकेशन बताएगा कि आपकी लोकेशन कहाँ पे है। और यहाँ पे आपको अदर मोर ऑप्शन मिल जाएंगे, ईयरबड्स की लाइट को कंट्रोल करने के लिए ऑप्शन मिल जाएंगे। ये सब देख सकते हैं आप, इसको सिंक्रोनाइज आराम से कर सकते हैं। गेमिंग मोड भी दिए गया है इसके अंदर, बहुत ही आसानी से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा मेथड, जो कि बहुत लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है, वो कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। काफ़ी लोगों के मैसेज आए थे कि हम कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ शुरू से। इसको पहले मैं रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद ये डिलीट हो जाएगा, फिर आपको मैं दोबारा दिखाऊंगा ये कनेक्ट कैसे होगा। ठीक है, चलिए देखते हैं दूसरा मेथड किस टाइप से है। दूसरे मेथड में हमें क्या करना है, पहले हमें अपने डिवाइस और ईयरबड्स को बंद कर देना है। ठीक है, फिर उसके बाद हमें ईयरबड्स को निकाल के अलग रख देना है। इसके बाद हमें जाना है ऐड डिवाइस में। ऐड डिवाइस में जाने के बाद काफ़ी देर तक ये सर्च होगा और कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। आप देख सकते हैं वीडियो में, ये काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम थी कि हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा सर। मैं आपको बताता हूँ आप ऐड मैनुअली कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपको नेक्स्ट कर देना है। ऐड मेनू में, ऐड मैनुअली में जाने के बाद फिर ये आपसे परमिशन पूछेगा, जो को आपको सारी परमिशन देख लेनी है। पहले तो आपको वाईफाई और ब्लूटूथ दोनों ओपन होना चाहिए। फिर उसके बाद ये आपको wings सिंक एप्लीकेशन में जाएगा और परमिशन आपको सारी परमिशन देनी होगी, जैसे कि माइक्रोफोन परमिशन, म्यूज़िक एंड फ़ोटो की परमिशन, फिर उसके बाद नियर बाय डिवाइस की भी परमिशन देनी है। इसके बाद आपको दोबारा एप्लीकेशन में जाना है, फिर नेक्स्ट करना है, फिर ये थोड़ा सा टाइम लेगा, वैसे जल्दी कनेक्ट हो जाता है। देखिए ये यहाँ पे अपना फैंटम 430 शो हो रहा है और ये डन हो गया है। और ये देखिए ये कनेक्ट हो गया मैनुअली। ये मैनुअली आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। काफ़ी लोगों का प्रॉब्लम था कि हमारी डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रही है। और ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।